हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल RCSG SPORTS में। गाइस, इस वीडियो में हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं UEFA champion league के मैच NAPOLI vs LIVERPOOL ये, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टैकल, असिस्ट, गोल, इंटरसेप्शन सब के रिकॉर्ड मैं यहाँ पे प्रोवाइड करा दूंगा, कौन कैसा प्लेयर खेलता है, किसका रिकॉर्ड कैसा है, ठीक है, इन दोनों के बीच में कौन कितना जीता है, सारा रिकॉर्ड आपको यहाँ पे मिल जाएगा और एक अच्छी टीम यहाँ पर मिल जाएगी। बट फ्रेंड, टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन आपको वीडियो के बीच में मिलेगा, ठीक है। तो आपको इसलिए वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। कैप्टन कौन होगा, वाइस कैप्टन कौन होगा, बेस्ट जो चॉइस है वो मैं बताऊंगा आपको वीडियो के बीच में, ठीक है। और वीडियो के बीच में आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड रुपये का गिव अवे के लिए, तो आपको प्लीज़ उसका भी आंसर कर देना है अगर आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपये का गिव अवे चाहते हैं तो, ठीक है। एक सिंपल से क्वेश्चन है, बस उसका आंसर आपको करना होगा, ठीक है। और कल के मैच से फ्रेंड सारे के सारे यहाँ पे वॉन हुए हैं, बहुत अच्छी विनिंग की है। जितने भी मैंने यहाँ पे मैच कवर किए थे सारे के सारे अच्छे यहाँ पर हुए। पर फ्रेंड, आप लोगों से रिक्वेस्ट रहता है कि प्लीज़ आप अपना telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। telegram चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ से आप telegram चैनल के में मेरे ज्वाइन हो सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि फ्रेंड, आप सर्च करके भी telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। सर्च कैसे करना है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। सर्च करने के लिए सर्च करने के लिए फ्रेंड आपको यहाँ पे टाइप करना है RCSG5555, आपको बस ये सर्च करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर एक ये चैनल दिख जाएगा, वन जीरो नाइन फोर सब्सक्राइबर हैं। आपको ये चैनल फ्रेंड यहाँ पे ज्वाइन कर देना है। यहीं पर आपको मैं फाइनल टीम प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है फ्रेंड। तो आपको ये चैनल पक्का ज्वाइन कर देना है ताकि आपको फाइनल टीम मिल जाए। अब बात करते हैं फ्रेंड यहाँ पर मैच की। एंड LIVERPOOL के बीच में आज रात साढ़े बारह बजे मैच होगा, ठीक है। तो दोनों ही फ्रेंड यहाँ पे कांटे का मुकाबला कह सकते हैं। NAPOLI की टीम बहुत ही बेस्ट है, सेरी ए का जो इनका यहाँ पर टूर्नामेंट होता है इटली का, एंड LIVERPOOL यहाँ पे इंग्लैंड का क्लब है, ठीक है। तो ये भी अच्छी टीम है, बट LIVERPOOL का फ्रेंड जो रिसेंट रिकॉर्ड है ना, अभी रिसेंट फॉर्म है, बहुत ही बेकार चल रहा है। और जो LIVERPOOL पहले जानी जाती थी एक आज से एक दो साल पहले, वो वाली LIVERPOOL मुझे नहीं दिख रही है अभी, क्योंकि यहाँ पर इनके जो मेन स्ट्राइकर हैं, जो मोहम्मद सलाह है फ्रेंड, वो भी अच्छे फॉर्म में नहीं है और अच्छा मीन वो स्कोर कर नहीं पा रहे हैं, ठीक है। काफ़ी कोशिश कर रहे हैं बट वो यहाँ पर उनसे हो नहीं पा रहे हैं, मीन यहाँ पे गोल उनके आ नहीं पा रहे हैं। अब वन चांसेस की अगर बात की जाए तो NAPOLI के होम पर ये मैच होगा, तो यहाँ पे thirty nine something forty percent chance NAPOLI को यहाँ पे वोन का है। ड्रॉ के यहाँ पे ज़्यादा चांस है twenty seven percent and thirty two percent यहाँ पे LIVERPOOL के चांस है, ठीक है। बट यहाँ पे LIVERPOOL अवे टीम होते हुए थर्टी टू परसेंट चांस यहाँ पे ले रही है। और ये फ्रेंड, ये मैच मुझे लगता है कि बिल्कुल भी क्लीन शीट नहीं होने वाला, तो आप यहाँ पर प्लीज़ जो पांच डिफेंडर वाला टीम ना उसको थोड़ा मत बनाइएगा, क्योंकि उसका ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा नहीं। और भूल कर भी आप इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन डिफेंडर को मत कर देना, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये मैच यहाँ पर वो क्लीन शीट के लिए होगा, ठीक है। अब हेड टू हेड की अगर बात की जाए तो हेड टू हेड यहाँ पे आप देख सकते हैं इन दोनों के बीच में जितने हुए हैं। लास्ट जो मैच हुआ था दो हज़ार उन्नीस में, वहाँ पर एक एक का ड्रॉ हुआ था। उससे पहले भी 2019 में ही हुआ था, दो जीरो NAPOLI जीती थी, फिर NAPOLI तीन जीरो जीती है, ठीक है। तो उस हिसाब से मैं आपको पहले बता रहा हूँ कि NAPOLI की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है लिवरपूल के हिसाब से। तो लिवरपूल यहाँ पर ऐसा नहीं कि जीत जाएगा, या तो ड्रॉ होगा या तो फिर NAPOLI जीतेगी, दोनों में से एक चांसेस मुझे यहाँ पर लग रहे हैं। रिसेंट फाइव मैचेस की अगर बात की जाए जो इन्होंने खेले हैं, तो NAPOLI के लास्ट के पाँच मैचेस में यहाँ पे इन्होंने तीन मैच यहाँ पे वॉन किए हैं, दो मैच ड्रॉ किए हैं, लॉस इनके नील है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट के पाँच मैचेस। एंड लिवरपूल की अगर बात की जाए तो यहाँ इन्होंने लिव एवर्टन जैसी कमज़ोर टीम के अगेंस्ट ड्रॉ खेलते हैं, जो कि बिल्कुल ही शर्मनाक बात है एक प्रकार से। इतना बड़ा क्लब जो है लिवरपूल, जो कि एवर्टन बहुत ही घटिया टीम अभी, ठीक है, प्रीमियम लीग की, उसने इनको जीरो जीरो पे रोक दिया। तो इनके लिए बहुत ही अच्छी यहाँ पे विनिंग हुई है, विनिंग वाली बात होती है एवर्टन के लिए। उससे पहले यहाँ पे आप देखेंगे न्यू कास्टल ने भी एक गोल मार दिया था। हाँ, ये टीम जो ब्रॉमूथ है बहुत ही कमज़ोर टीम है, इनको अच्छे से इन्होंने पेल दिया था नाइन जीरो से। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मैनचेस्टर यूनाइटेड ने भी इनको हरा दिया है। लिवरपूल ने यहाँ पे क्रिस्टल पैलेस को तक वन वन से यहाँ पे इन्होंने ड्रॉ किया। उससे पहले जो मैच हुआ था यहाँ पर हुआ था फुलहाम के साथ, वहाँ भी उन्होंने दो दो का ड्रॉ खेला था। तो यहाँ पर फ्रेंड जो लिवरपूल की टीम है ना, एक अपने वो उसके साथ नहीं आ पा रही है, मीन जज्बे के साथ जो पुराना इनका रुतबा था वो चीज़ नहीं इनका हो पा रहा है। लाइनअप के बाद मैं आपसे बात में करूँगा, पहले मैं आपको यहाँ पर की प्लेयर समझा देता हूँ कौन कौन की प्लेयर है। तो फ्रेंड यहाँ पे गोल प्लस असिस्ट, ठीक है, कौन यहाँ पे NAPOLI का बेस्ट प्लेयर है, तो यहाँ पे केविंचा जो है फ्रेंड बहुत ही यहाँ बेस्ट प्लेयर है, यहाँ पर उन्होंने फाइव गोल प्लस असिस्ट कर दिया है। पीटोर ने यहाँ पे फाइव कर दिया है, जेलेंस्की जो है, ठीक है, ओसिमैन जो इनके यहाँ पर स्ट्राइकर हैं, जो कि सेंट्रल स्ट्राइकर प्लेयर हैं, ठीक है, उन्होंने यहाँ पे तीन गोल प्लस असिस्ट कर दिए हैं। और एक जो इनका यहाँ पे डिफेंडर है, कोई बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस अभी कर रहा है, दो गोल इसने यहाँ पे आ, मार दिए फ्रेंड मिन जैकिम ने, तो इसको ज़रूर अपनी टीम में रखना है आपको। उसका फ्रेंड लोबोट का है फ्रेंड यहाँ पे टू गोल असिस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं, बाकी सारी की सारी लिस्ट यहाँ पर आपके सामने है। उसके बाद फ्रेंड टैकल की अगर बात की जाए, कौन बंदा यहाँ पर टैकल ज़्यादा लेता है, तो उसमें है लोबोट का, ठीक है, two point eight tackle पर गेम यहाँ पे इनका एवरेज है, ठीक है, टू पॉइंट एट टैकल पर मैच लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे मिन जे किम है, उसके बाद आंद्रे जैम्बो है, उसके बाद यहाँ पे लोरेंजो है। तो फ्रेंड ये आप लिस्ट देख सकते हैं, आपको ये list small league and grand league में काफ़ी काम आ सकती हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इंटरसेप्शन की अगर बात की जाए तो फ्रेंड इंटरसेप्शन में यहाँ पे आंद्रे जम्बो एग्नुसे है, यहाँ पे टू इंटरसेप्शन लेते हैं, मिनक्यूम जी है, लोरेंजो है, रुई है, रहमानी है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं सारी इंटरसेप्शन की लिस्ट पर मैच, कितने मैच पर मैच है, कितना इंटरसेप्शन लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे पासेस, कौन सबसे ज़्यादा एक्यूरेट पास लेता है वो है मिन जी किम, ठीक है। मिन जी किम साउथ कोरिया का प्लेयर है, अभी इन्होंने NAPOLI क्लब ज्वाइन किया तो सेवेंटी पॉइंट सेवन सिक्स इनका वो है। उसका यहाँ पर रहमानी है फ्रेंड, यहाँ पे सिक्सटी एट है, फिफ्टी टू है, उसके बाद आंद्रे है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टैट्स मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ फ्रेंड, ताकि इनके आधार पे आप, इनके बेस पे आप यहाँ पे प्लेयर को पिक कर पाएँ कि भाई किस डिफेंडर को लेना है किसको नहीं। जैसे फ्रेंड कल के मैच में होता है चेल्सी का एक जो डिफेंडर था, मैंने जानबूझ के एपिजियोटा को यहाँ पे ड्रॉप किया था एंड फोफाना को लिया था, और फोफाना ने सिर्फ टैकल पास करके 42 पॉइंट आपको दिला दिए थे, ठीक है। तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आंकड़े होते हैं जो आपको यहाँ पर जिताते हैं और हरवाते हैं। अब बात की जाए की प्लेयर ऑफ LIVERPOOL की, तो अभी आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा गोल असिस्ट जिन्होंने किया है वो यहाँ पे फिर्मिनो, ठीक है, ब्राज़ील का प्लेयर है फ्रेंड रॉबर्टो फिर्मिनो, और इन्होंने यहाँ पर सिक्स गोल असिस्ट किए हैं एक मैच में, शायद इन्होंने हैट्रिक मार दी थी प्रीमियम लीग के। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे मोहम्मद सलाह है, लुइस डियास है, कार्वाहो है एंड डार्विन नूनेस है। नूनेस की बात की जाए फ्रेंड बहुत ही अच्छा प्लेयर है, ठीक है, और बट अभी तक इनका यहाँ पे कुछ ज़्यादा परफॉर्मेंस आया नहीं है, और शायद इस मैच में आ जाए और शायद इस मैच में खेले भी ना, कुछ भी हो सकता है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे बात करें जाए तो सिस्टमिकास की फ्रेंड, ये भी काफ़ी अच्छा प्लेयर है यहाँ पे, और जो इनका यहाँ पे की प्लेयर है वो, वो फ्रेंड यहाँ पे अलेक्जेंडर अर्नोल्ड अर्नोल्ड। फिर उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड वानजीक है, गिलियट है, रॉबर्टसन एंड यहाँ पे मिलनर है। अब बात करते हैं फ्रेंड यहाँ पे आज का जो टीम मैं दूंगा उसमें मेरा कैप्टन कौन होगा, ठीक है। तो कैप्टन आप ये देख लीजिए मोहम्मद सलाह, ठीक है, मोहम्मद सलाह होगा मेरा आज का कैप्टन, ये मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, ठीक है। ये मेरा रहेगा ड्रीम इलेवन का कैप्टन आज का, ठीक है, मोहम्मद सलाह मेरे होंगे आज के कैप्टन, जो कि LIVERPOOL के स्ट्राइकर प्लेयर हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे बात करते हैं आंद्रे रॉबर्टसन और बाकी लिस्ट हो गई। और अगर टैकल की बात की जाए तो फ्रेंड टैकल में आप यहाँ पर देख सकते हैं फेबिनो है, गोमेज है एंड लुइस जियास लुइस डियास है, जिन्होंने टैकल सबसे ज़्यादा लिए हैं। उसके बाद अर्नोल्ड है, फेर्मिनो है, यहाँ पे एलियट है, ठीक है। ये इनके टैकल पर मैच की लिस्ट है, काफ़ी कम है इनके टैकल पर मैच। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे इंटरसेप्शन की बात किया तो जियो गोमेज है यहाँ पे, उसके बाद विर्गिल वान जिक है जिन्होंने one point five interception पर मैच, फिर जॉर्डन हेंडरसन है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिस्ट इनकी LIVERPOOL की है। उसके बाद फ्रेंड पोजीशन की बात की जाए, सॉरी पासेस की बात की जाए, कौन प्लेयर कितने पास पर मैच लेता, तो उसमें बाजी मारता फ्रेंड यहाँ पे विर्गिल वान जी काफ़ी अच्छे यहाँ पर पासेस लेते हैं। उसका जो गोमेज है, फिर फेबिनो जिनके मिडफील्डर हैं, अलेक्जेंडर अर्नोल्ड है, ठीक है, ये भी काफ़ी अच्छे यहाँ पर लेता है। उसके बाद एड्रू रॉबर्टसन है, हेडरसन है, तो ये इनके आप यहाँ पर लिस्ट देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे इनका पासेस पर मैच रहता है। अब बात की जाए फ्रेंड आज के वाइस कैप्टन की, तो वाइस कैप्टन होगा फ्रेंड मेरा, आप यहाँ पे मैं आपको बताया था कौन वाइस कैप्टन होगा, वाइस कैप्टन होंगे फ्रेंड मेरे यहाँ पे जेलेंस्की, ठीक है, जो यहाँ पर NAPOLI के प्लेयर हैं पी जेलेंस्की, ठीक है, जो NAPOLI के मिडफील्डर है, ये होंगे मेरे आज के ड्रीम इलेवन के वाइस कैप्टन, जो कि फिक्स है। तो इसलिए मैंने आपको बोला था कि वीडियो के बीच में बताऊंगा, तो जेलेंस्की को ही आपको वाइस कैप्टन करना है, कैप्टन मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। अब बात करते हैं फ्रेंड यहाँ पर लाइनअप की, कि लाइनअप में क्या पॉसिबिलिटी है, कैसा कैसा रहेगा। अब देखिए फ्रेंड, ये मैच होगा यहाँ पर छः पाँच, मतलब इस टाइप से आपको छः प्लेयर आप कम से कम यहाँ पे NAPOLI के रखिए, पाँच मीन ये सेवन फोर वाला मैच नहीं है जहाँ तक मेरा आइडिया है। तो बात करते हैं पहले NAPOLI की। तो NAPOLI में फ्रेंड यहाँ पे रास्पाडोरी फ्रेंड काफ़ी अच्छा यहाँ पर प्लेयर है, इसको काफ़ी यहाँ पर वो भी मिल सकती है, पेनल्टी मिल सकती है। एंड उसके बाद यहाँ पे कावर्ड किला है फ्रेंड, ये भी काफ़ी अच्छा प्लेयर है, इसने भी काफ़ी अच्छे यहाँ पे गोल किए, तीन या चार गोल इसने अभी तक कर चुका है। और ये यहाँ पर NAPOLI के लिए लेफ्ट विंग में खेलता है, left wing striker, left striker बोलेंगे इसको, ठीक है। और right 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 wing striker होगा तो ये पोलिटानो है फ्रेंड, ये भी काफ़ी अच्छा प्लेयर है। उसका फ्रेंड यहाँ पे जेलेंस्की है, जेलेंस्की ने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, ठीक है। इसका क्या रहता है, टैकल पासेस सब ये लेके चलेगा, मीन पॉइंट टेकर प्लेयर है। उसके बाद उन्होंने यहाँ पर लोबोट का है, ठीक है, लोबोट का भी काफ़ी फ्रेंड टैकल वेकल सब ठीक रहता है। एग्नीशिया है फ्रेंड, थोड़ा चांसेस कम होते हैं गोल के, बट ये भी अच्छा प्लेयर है। उसका मारिनो रुई है एंड किम जिन जे, ये काफ़ी अच्छे फॉर्म में, इसको आपको पक्का एज ए डिफेंडर आपको रखना ही रखना है। फिर उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर रहमानी है एंड यहाँ पे लोरेंजो है, ठीक है, ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है। गोल कीपर की बात यहाँ पे मेरिट है। अब गोल कीपर में यहाँ पे कन्फ्यूजन है भाई किसको रखेंगे, तो मेरे ख्याल से आप यहाँ पे एलिसन को ही रख लो, क्योंकि इसको शायद यहाँ पे गोल सेव करने के ज़्यादा चांस मिले। यहाँ पे मस्ट पिक होगा friend Mohamed Salah, Firmino, Luis Diaz, ठीक है, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, इनको आप छोड़ना मत, तीनों को काफ़ी अच्छे हैं। अब इन दोनों में से अगर आप किसी को लेना चाहते हो तो थियागो अटलांटा का तो मुझे उतना अच्छा परफॉर्मेंस लगता नहीं है। इलियट ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, बट ये परफॉर्मेंस के साथ साथ पासेस भी अच्छे लेता है, इंटरसेप्शन भी अच्छे लेता है। तो प्लेयर आपको अगर ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करेगा तो वैसे पॉइंट बना के दे देगा। और यहाँ पे जो मस्ट पिक है फ्रेंड वो है अलेक्जेंडर अर्नाल्ड फ्रेंड, काफ़ी अच्छे हैं। उसके बाद यहाँ पे वानजिक है, ये दो को तो आपको पक्का रखना ही है। फिर उसके बाद रॉबर्टसन का नंबर आता है, फिर यहाँ पे जो गोमेज, अगर किसी को ड्रॉप करना होगा तो जो जो गोमेज काफ़ी अच्छा रहेगा ड्रॉप करने के लिए। और एज ए गोलकीपर आप यहाँ पर एलिसन को भी रख सकते हैं या उसके NAPOLI के भी प्लेयर मैरेट को भी रख सकते हैं, किसी को भी आप ट्राई कर सकते हैं। अब यहाँ पे करते हैं फ्रेंड ड्रीम इलेवन की टीम की बात। तो ये ड्रीम इलेवन की टीम, इसके साथ मैं यहाँ पे जाऊँगा तो यहाँ से मैंने सलाह को पिक कर लिया है, फर्मिनो को पिक कर लिया है एंड यहाँ पे रेस्पोडरी को पिक कर लिया है, लुइस डियाज को पिक कर लिया है एंड यहाँ पे कावर्ट केलिया को पिक कर लिया है एंड यहाँ पे जेलेंस्की को पिक कर लिया, रॉबर्टसन। तो मेन ये टीम के साथ मैं लगभग यहाँ पे जा सकता हूँ और ये टीम यहाँ पर चेंज भी हो सकती है। ये टीम मेरी फिक्स बिल्कुल नहीं होगी। कैप्टन वाइस कैप्टन इस टीम के जो भी है मैंने आपको बता दिए हैं ऑलरेडी।
मैं वीडियो के बीच में, ठीक है। तो आप वीडियो पूरी देख लेना इसके लिए। अब बात करते हैं ट्वेंटी थाउजेंड रुपये का गिव जो क्या गिव होगा इस मैच में। तो भाई आपको प्रिडिक्शन देनी है कि मैच का जो फर्स्ट गोल है एंड मैच का जो सेकंड गोल है वो कौन से मिनट में आएगा। अगर आपको लगता है जैसे मैच का फर्स्ट गोल एंड मैच का सेकंड गोल, ठीक है, आपको लगता है मैच का फर्स्ट गोल आएगा फोर्टी थ्री मिनट में, आपको कमेंट ऐसे करना है फोर्टी थ्री प्लस आप लगता है मैच का सेकंड सेकंड गोल आएगा एटी थ्री एटी थ्री मिनट में, तो फोर्टी थ्री प्लस एटी थ्री, बस आपको इतना ही कमेंट करना है। वीडियो को एक लाइक they देना है, वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को शेयर कर देना है और आप इस गिव के लिए एलिजिबल हो जाओगे। बट आपको कमेंट अपना एडिट नहीं करना है, जो भी आपका कमेंट आएगा मुझे डेडलाइन के पहले ही मिल जाना है। एक आईडी से एक ही कमेंट अलाउड करूँगा, एक आईडी से चार चार पाँच पाँच कमेंट नहीं आने चाहिए, ठीक है। तो गाइज ये मेरी इसकी टर्म्स एंड कंडीशन है। जो भी बंदा इसको देखो ट्वेंटी थाउजेंड रुपये काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट भी है। तो यहाँ पे काफ़ी बंदे फर्स्ट गोल की प्रिडिक्शन सही कर देते हैं, बट सेकंड गोल की प्रिडिक्शन थोड़ा बेकार हो जाती है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस चीज़ को हमेशा ट्राई करो, कभी ना कभी आपका लक लग सकता है और उस दिन मेरे ट्वेंटी थाउजेंड रुपये आप लोगों को देने के लिए रेडी रहेंगे। तो फ्रेंड अगर आप यूट्यूब में पहली बार मेरी यहाँ पर वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल वाला आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि इन केस जो भी वीडियो आए आपको इन फ्यूचर सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। और ऐसे ही स्टेट्स कमेंट सब चीज़ स्टेट्स आपको मैं अवेलेबल कराते रहूँगा। Okay friend, best of luck.